हेलो फ्रेंड्स, मैं शिवशंकर शर्मा और Diksha academy Mundra YouTube channel में आप सभी मित्रों का फिर से स्वागत है। आज हम करने वाले हैं topic habitat, habitat and adaptation. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है class 6 का, हैबिटेट्स एंड एडेप्टेशन। तो हैबिटेट्स और एडेप्टेशन का क्या मतलब होता है, सबसे पहले आप ये समझ लीजिए। हैबिटेट होता है कि आप जिस एरिया में रहते हो वो इन्वायरमेंट, और आप वहाँ पे रहते हो उसके आसपास पानी, ज़मीन, वो सारी चीज़ें, वहाँ की ऑक्सीजन, वहाँ का हवा, सब कुछ, everything is come in habitats. वो आपके हैबिटेट्स में आ जाता है भाई आप किस तरह से रहते हो। जैसे मान लो आप हल्के कपड़े पहनते हो तो वो आपके एरिया के ऊपर डिपेंड है। तो ऐसे ही जानवरों का भी हैबिटेट्स होता है। और एडेप्टेशन क्या होता है, मतलब कोई चीज़ को स्वीकार कर लेना। जैसे बहुत ठंडे एरिया में पोलर बियर रहता है तो वो वहाँ पे कैसे रहने लग जाता है, ये उसका एडेप्टेशन है। तो ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे इसमें सिक्स चैप्टर में। You will learn about different habitats on earth. तुम्हें लर्न याद करना है अलग अलग हैबिटेट्स अर्थ के ऊपर। Adaptation of plant and animal in different habitats, और एडेप्टेशन ऑफ प्लांट, प्लांट के एडेप्टेशन पढ़ने, ठीक है, कि वो कैसे स्वीकार कर लेते हैं किसी भी एरिया में अपने आप को सर्वाइव करने के लिए। एनिमल इन डिफरेंट हैबिटेट्स, और अलग अलग एनिमल अलग अलग डिफरेंट, मतलब उनके जो हैबिटेट्स हैं वहाँ पे वो कैसे रह लेते हैं। Is zoo the habitat of the animal there you see here. बोला आपने जू देखा होगा, जू में जो हैबिटेट है वो कैसे एग्जिस्ट करता है। Would you find a camel, क्या आपने कभी कोई ऊँट देखा है? At a polar bear live in the same region. Polar bear और ऊँट को एक रीजन में आपने देखा है कभी? कभी नहीं रह सकते। क्यों? क्योंकि ऊँट रहता है गर्म एरिया में और पोलर बियर रहता है ठंडे एरिया में, तो ये दोनों एक जगह पे नहीं रह सकते। How is a bird well suited to fly and fish well suited to swim in water. कैसे एक पक्षी आसमान में उड़ लेता है और कैसे मछली पानी के अंदर तैर लेती है। तो इन सभी प्रश्नों के हम उत्तर जानने चाहते हैं और धीरे धीरे हम इनको समझेंगे। तो बोल रहा था habitat of an animal, habitat of an animal और a plant is the area where it live in nature. अब क्या हो रहा है, हैबिटेट क्या होता है? हैबिटेट होता है कोई भी जानवर या कोई पेड़ पौधा इज द एरिया, जिस एरिया में रहता है, where is live in nature, जो प्रकृति के अंदर है। Habitat on earth can be grouped as, और हैबिटेट्स या मान लो जितने भी जानवर रहते हैं उन सभी को डिवाइड किया गया कुछ ग्रुपों में। पहला है टेरेस्ट्रियल, टेरेस्ट्रियल ग्रुप, जिसमें क्या आ जाता है, फॉरेस्ट आ जाते हैं, घास के मैदान आ जाते हैं, डेजर्ट आ जाता है, रेगिस्तान, माउंटेन्स पहाड़ आ जाते हैं और पोलर रीजन आ जाता है। अर्थ का मतलब मिट्टी वाला एरिया जहाँ पे भी खड़े हो सकते हैं आप, ठीक है, वो पोलर रीजन हो गया। एंड एक्वाटिक, फिर पानी वाला आ गया, ओशियन, लेक, से seas, lakes, rivers and ponds, ये सारा ठंडा मतलब पानी का एरिया आ गया, जहाँ पर भी पानी है उसको एक्वाटिक रीजन बोलते हैं। तो टेरेस्ट्रियल में ज़मीन का आ गया, एक्वाटिक में पानी आ गया। An organism meet its requirement of food, और किसी भी ऑर्गेनिज्म को खाना मिल जाए, रहने के लिए जगह मिल जाए, पीने के लिए पानी मिल जाए। Show a map of various habitat on earth, बोल रहा है एक बार मैप देख लो आप अलग अलग हैबिटेट्स के लिए, ठीक है। तो मैं दूसरा मैप दिखाता हूँ आपको, ये वाला देखते हैं अपन। ये पूरे वर्ल्ड का मैप है, ठीक है। तो इसमें मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ें बताता हूँ अलग अलग रीजन में क्या क्या है। सबसे पहले तो आप समझ लो कि ये मैप होता कैसे है। देखो मैप है ना, ये अपना इक्वेटर है, क्या है, इक्वेटर, और ये है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये वाली, और ये वाली है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। ये दोनों ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ये रीजन रहने के लिए बेस्ट सूटेबल होता है किसी भी चीज़ के लिए, गर्म एरिया होता है, रहने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो इक्वेटर बिल्कुल बीचों बीच है, लेकिन अपने इंडिया को अगर आप देखोगे तो देखो ये रहा इंडिया, ठीक है। तो इंडिया के नीचे से जाता है ये, श्रीलंका भी ऊपर रह जाता है, इंडिया के नीचे से जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे अलग अलग तरह के हैबिटेट रहते हैं जिनके बारे में मैं आपको <clears throat> बताता हूँ। सबसे पहले है बोरन, boreal, boreal forest. Boreal forest का एरिया कौन सा है? देखो ये एरिया है ना जो, ये ये सारा boreal forest का है, और ये रसिया में बहुत सारा एरिया। यहाँ पे कौन से फॉरेस्ट होते हैं? Boreal forest, ठीक है। फिर इसके बाद आते हैं डेजर्ट। डेजर्ट सबसे बड़ा डेजर्ट जो है वो है सहारा, ठीक है। सहारा का डेजर्ट है वो काफ़ी बड़ा डेजर्ट है, ये इस रीजन में है, ठीक है, और कुछ हिस्सा भारत में भी है। ये सहारा का डेजर्ट है, मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ। और ये थोड़ा सा इंडिया में इधर भी है थार का, ठीक है। फिर grassland, घास के मैदान कहाँ है? घास के मैदान इस एरिया में है और इस एरिया में, ठीक है। फिर tropical rainforest, जहाँ सबसे ज़्यादा बारिश होती है, पर इंडिया की देखें तो हम यहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होती है इस एरिया में, ठीक है, जो बंगाल की खाड़ी के ऊपर का एरिया है। तो ये छोटी मोटी चीज़ें थी जो आपको पता होना चाहिए। नीचे अंटार्कटिक का रीजन हो जाता है सारा, ठीक है। अगर आप ये नीचे देखोगे तो ये अंटार्कटिक का रीजन है, ये, ये मैं इंडिया पास से दिखा देता हूँ आपको। ये देखो इंडिया का अगर देखोगे तो ये कौन सा है, थार का रेगिस्तान, ये इधर, ठीक है, ये वाला, ये वाला थार का है। और ये कौन सा है, ये वाला थार का है। और ये एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट जहाँ पे होती है वो वाला एरिया है। तो चलिए लेसन पे चलते हैं वापस से। इंडिया के ऊपर चाइना है, ये आपने देख लिया होगा, ठीक है। ये नेपाल है, ये इस साइड में पाकिस्तान है, और फिर तो बहुत सारे देश हैं, अफगानिस्तान वगैरह। अब आगे अपने वापस से अपने लेसन पे वेरियस हैबिटेट ऑन, ये मैप थोड़ा साफ नहीं दिख रहा था इसलिए वहाँ पे लेके गए, ठीक है। <coughs> बोला let us begin by learning about some terrestrial habitat. तो हम कहाँ से शुरू करते हैं, टेरेस्ट्रियल हैबिटेट से शुरू करते हैं। टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में क्या बोल रहा है, सबसे पहले आते हैं जंगल, forest. A forest is usually a large area covered with a variety of tree and plants. जो जंगल है ना वो बहुत बड़ा एरिया होता है, जो किस किस चीज़ों से भरा हुआ होता है, पेड़ों से और पौधों से। बेस्ड ऑन द टेम्परेचर, अगर टेम्परेचर के हिसाब से समझे, and the amount of rainfall, और बारिश के हिसाब से समझे, there are three major type of forest. तो तीन मेन प्रकार के जंगल होते हैं फाउंड ऑन अर्थ, जो धरती पे पाए जाते हैं। सबसे पहला है वो tropical forest, फिर temperate forest and boreal forest, boreal forest, ठीक है। तो सबसे पहले आता है tropical forest. tropical forest के बारे में समझो। Tropical forest are found between the equator, मैंने अभी आपको इक्वेटर दिखाया था मैप के अंदर, ठीक है। Equator and the two tropics, और दो ट्रॉपिक्स के अंदर। देखो मैं दोबारा दिखा देता हूँ आपको। ये देखो, ये है ना, ये जो लाइन दिख रही है आपको अलग से जाती हुई, ये ये इंडिया, बिल्कुल इंडिया लिखा हुआ है जहाँ पे, ठीक है। ये कौन सी है, ये हमारी है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। और इक्वेटर मैं आपको दिखाता हूँ, इसके नीचे है इक्वेटर, ठीक है। ये, ये देखो, ये जो ये वाली लाइन है ना, ये कौन सी है, इक्वेटर, ये ब्लू वाली लाइन जो दिख रही है आपको। तो ये तो होगी हमारी इक्वेटर, ये होगी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ये होगी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। तो इस तरीके से ये हमारी तीन रेज होती हैं। अगर ऊपर वाले में देखोगे तो यहाँ पे भी आपको दिख जाएगी। देखो ये, ये थोड़ा साफ नहीं दिख रहा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ये है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ये है इक्वेटर। अब ये आगे जाता है तो देखो ये, ये यहाँ से निकल जाता है बिल्कुल, ये इक्वेटर है बिल्कुल बीचों बीच, वर्ल्ड के मैप को काट दिया जाए। और ये वर्ल्ड के मैप के ऊपर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये, ये यहाँ से इंडिया के बीच में से जाती है, और ये हो गया ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ये यहाँ से जाती है। तो ये तीनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये बोला है टू ट्रॉपिक्स के बीच में, दो ट्रॉपिक्स के बीच में, ठीक है। कौन कौन से ट्रॉपिक हो गए, एक तो हो गया कैप्रिकॉन और एक हो गया कैंसर, यानी ये वाला पूरा एरिया, ठीक है, ज़्यादातर यहीं पे आपको हर तरह के प्राणी आराम से रहते हुए मिलते हैं। The Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn, जो ये दोनों हैं, एक ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और एक Tropic of Capricorn, these are the several kind of tropic forest. ये यहाँ पे काफ़ी प्रकार के, सेवरल माने अलग अलग होता है, अलग अलग तरह के tropical forest है यानी जंगल है। The type of these which receive maximum amount of rainfall and is near the equator. बोल रहा है अगर आप बारिश की बात करें तो इक्वेटर के पास सबसे ज़्यादा बारिश होती है, is called a tropical rain forest, और इसीलिए यहाँ पे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होते हैं यानी बारिश वाले जंगल होते हैं। फिर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के बारे में बता रहा है, रिसीव वेरी हैवी रेनफॉल, यहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होती है। They have a hot and humid climate, और यहाँ का गर्म और ह्यूमिड क्लाइमेट होता है। ह्यूमिड यानी पानी में, हवा में पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है राउंड द ईयर, अगर साल के हिसाब से देखा जाए। A rich variety of plant and animals are found in these forest. इन जंगलों में बहुत सारे क्या होते हैं, रिच प्लांट्स और आ, मतलब काफ़ी सारे जंगल पाए जाते हैं, जैसे orchid, vines, mosses, ferns, common plants found in the tropical rain forest. A large variety of animal such as bat, gorillas, monkey, jaguar, sloth, macaws, toucan and variety of insects are found in these rain forest. Mostly found are there evergreen. यहाँ के ज़्यादातर जंगल हमेशा हरे रहते हैं। तो देखो ये रहे, ये दिखा रखा है, ये ऑर्किड का पेड़ है जो आपको दिखा रखा है, ये फूल दिखा रखे हैं, ये टो, टोकन, ये कोई पक्षी है, और ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। यहाँ पे लगातार बारिश होती रहती है, ठीक है, और ये वहाँ के पेड़ है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपको वहाँ पे देखने को मिलेगी। फिर tropical temperate forest, temperate forest कौन से होते हैं? Part of eastern North America. अगर नॉर्थ अमेरिका के ईस्ट में जाओगे तो वो टेम्परेट कौन सा है, फॉरेस्ट। और north east Asia, north east Asia में इंडिया आ जाता है और इंडिया के ऊपर के हिस्से आ जाते हैं, जैसे अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, चाइना है, जापान है, ये सारे नॉर्थ ईस्ट एशिया में आ जाते हैं। And western central Europe have temperate forest. तो temperate forest again are of many kind. Temperate forest भी काफ़ी प्रकार के होते हैं। We will discuss temperate forest, temperate deciduous forest. Temperate deciduous क्या होता है? डिसीडियस होता है भाई जो साल में एक बार अपने सारे पत्ते झाड़ देता है, उन पेड़ों को बोलते हैं डिसीडियस, ठीक है। तो टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट कौन से हो गए? जो साल में एक बार अपने सारे पत्ते झाड़ देते हैं। The rainfall even throughout the year, यहाँ पे भी बारिश लगभग सारा साल होती है। The forest है well defined summer and winter season, और जंगलों में अच्छे से समर और विंटर सीजन होता है। Most trees found here are deciduous in nature, पूरे ज़्यादातर पेड़ अपने पत्ते झाड़ देते हैं साल में एक बार। Deciduous trees shed all their leaves once a year in response to the change of season. जैसे ही मौसम बदलता है तो वो साल में एक बार अपने पत्ते झाड़ देते हैं पेड़, ठीक है। Leave of most trees are seen as the change their colour in the autumn season. Autumn होता है पतझड़, जब पतझड़ का मौसम आता है ना तो ज़्यादातर पेड़ क्या करते हैं, सभी पत्तों का कलर उनका चेंज हो जाता है, ठीक है। वो ज्योग्राफी में होता है पूरा प्रोसेस, क्या होता है, पेड़ जब तक हरा होता है तो उसके अंदर फोटोसिंथेसिस होती है, फिर उस हरी फोटोसिंथेसिस को पेड़ पूरा कंज्यूम कर लेता है और पेड़ के फिर जो पत्ते होते हैं उनको वो झाड़ देता है, फिर नए पैदा होने लग जाते हैं जैसे जैसे वसंत ऋतु आती है। And oak are commonly found trees, foxes, blade eagles and black bears are found here. ये सारी चीज़ें यहाँ पे पाई जाती हैं, ठीक है, जिनमें से कुछ दे रखे हैं। ये ब्लेड ईगल दिखा रखी है आपको, फिर लीव ऑफ मैपल ट्री, ये पेड़ दिखा रखे हैं जिनके पत्ते झड़ जाते हैं। ये बोला है not all evergreen forest are present in the tropical region. अगर आप देखोगे तो जितने भी सदा हरित पेड़ हैं, मतलब ऐसे पेड़ हैं जो लगभग सारा साल हरे रहते हैं, उन पेड़, वो पेड़ सारे ज़्यादातर ट्रॉपिकल रीजन में मिलेंगे। Some are present in the temperate region too, कुछ Temperate रीजन में भी मिलेंगे, लेकिन ज़्यादातर ट्रॉपिकल रीजन में ही मिलेंगे। Those are called temperate evergreen forest, और Temperate रीजन में मिलेंगे उन्हें भी एवरग्रीन फॉरेस्ट बोलते हैं, या वो भी रहते हैं। फिर है boreal forest, ठीक है, boreal forest, इसका अपने आप में इंपॉर्टेंट वैल्यू है। Boreal forest also called taiga, ठीक है, टाइगा जो भी है, तो ये टियागा जगह में मिलते हैं। Have ever low temperature, यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ही कम रहता है, कितना रहता है, जीरो डिग्री या उससे कम। एंड हैवी स्नोफॉल, और बारिश गिरती, मतलब बर्फ़ जो है वो गिरती ही रहती है। North eastern part of Canada, Canada का जो है नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट, अगर आप कनाडा मैप को वापस से पॉज करके बैक करके देखोगे तो वहाँ पे जो कनाडा है उसको देख लो, और कनाडा के, चलो मैं दिखा देता हूँ आपको, आ, देखो ये रहा, ये जो था सारा कनाडा है, ठीक है, ये कनाडा है। तो वैसे ही ईस्ट वेस्ट देखते हैं हम, जैसे ये इस साइड में नॉर्थ, सॉरी नॉर्थ पोल इस साइड में, साउथ ईस्ट में, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, ठीक है, इस तरीके से होता है। तो इसी हिसाब से हम कैलकुलेट करते हैं। हमारा क्या दिया हुआ है, हमारा दिया हुआ है कि नॉर्थन पार्ट, नॉर्थन पार्ट में कौन सा ले लेंगे हम, नॉर्थ वाला, यानी ये ऊपर वाला हिस्सा ले लेंगे, ये ये वाला हिस्सा ले लेंगे, ठीक है, ये जो एरेटिक सर्कल के आसपास दिखा रखा है। तो बोला नॉर्थन पार्ट एंड रसिया है boreal forest, और रसिया में भी boreal forest है। रसिया तो मैंने आपको पहले ही दिखा दिया था, ठीक है, ये रसिया इस साइड में, ये सारा रसिया है, ठीक है। रसिया देखोगे तो नीचे इंडिया आता है, ये रहा इंडिया, ये नेपाल, ये चाइना, मंगोलिया, कजाकिस्तान, और फिर रसिया आ गया, ठीक है। तो इंडिया के ऊपर है रसिया।
तो बोल रहा है कनाडा और रशिया में have boreal forest. यहाँ पे कौन से फॉरेस्ट हैं? Boreal forest. Most trees found here are evergreen. यहाँ पे जितने भी जो पेड़ पौधे पाते हैं वो हमेशा हरे रहते हैं। पाइन, फिर पाइन और फिर जैसे देखो ये दिखा रहा है, ये आपको फिर का पेड़ दिखा रखा है, फिर ट्री, ठीक है। और ये वोल्फ दिखा रखी है जो बर्फ के एरिया में रहती है। And spruce and common trees found here, voles, hare, moose and chipmunks are found there. ये सारी चीज़ें यहाँ पे <clears throat> आराम से पाई जाती हैं। फिर आ जाते हैं हमारे grassland. Grassland are area where a large variety of tall grass grow. Grassland किसको बोलते हैं? जहाँ पे लंबी लंबी ऊंची ऊंची घास मिलती है दूर दूर तक। नॉट टू मैनी ट्रीज, ज़्यादा पेड़ नहीं होते, शर्ब्स नहीं होती। A large variety of animals such as giraffe, zebra, lions, elephant, kangaroos and gazelles are found in grassland. ये सारे grassland में पाए जाते हैं, ये ज़्यादातर पेड़, कंगारू, हाथी, गैजिला, ठीक है, ये सारे घास के मैदानों में पाए जाते हैं। डेजर्ट्स, फिर आ गया डेजर्ट। डेजर्ट यानी समुद्र, सॉरी रेगिस्तान, जो ये दिखा रखा ना आपको, ये सारा डेजर्ट है ये वाला। तो desert are area that receive very little और no rainfall throughout the year, यानी पूरे साल जहाँ पे बहुत कम बारिश होती है या होती ही नहीं, उस एरिया को डेजर्ट बोलते हैं। Hence they are very dry and often sandy region of the earth. Sahara, Kalahari, Thar are some hot desert. Gobi desert in China is a cold desert. और ये देखो गोबी जो डेजर्ट है ना, ये अलग तरह का है, ये चाइना में है लेकिन ये ठंडा डेजर्ट है। In hot desert day time temperature in summer can reach 50 degree Celsius. अब जो गर्म टेम्परेचर के मतलब वो होते हैं ना, आ, क्या बोलते हैं, आ, सारा मतलब रेगिस्तान, जो सहारा रेगिस्तान वो सबसे बड़ा है, ठीक है। तो उन रेगिस्तानों में 50 डिग्री सेल्सियस तक तापमान हो जाता है, मतलब इतना तापमान हो जाता है जो हम सहन नहीं कर सकते, ठीक है। उत्तर भारत में मतलब 40 डिग्री के आसपास होता है, जिसमें हालत ख़राब हो जाती है अपनी। Plants and animals such as cactus, camels, rattlesnake, giga monster and kangaroo rats are commonly found in desert. और ये सारी चीज़ें डेजर्ट में पाई जाती हैं, ठीक है। रेटल स्नेक हो गया, गीला मोनिस्टर हो गया, कंगारू हो गया, ये सारे डेजर्ट में पाए जाते हैं। फिर माउंटेन एंड पोलर रीजन, पहाड़ी इलाकों में माउंटेन्स एंड पोलर, पोलर होता है देखो ये अर्थ हो गई और ऊपर हो गया नॉर्थ और नीचे हो गया साउथ, तो नॉर्थ पोल ये नॉर्थ रीजन हो गया और साउथ पोल ये साउथर्न रीजन हो गया। तो पोलर रीजन्स इनको कहा जाता है कि नॉर्थ रीजन और south region. Mountains are polar region are extremely cold region. और जो पहाड़ी एरिया होता है और जो मतलब माउंटेन्स के ऊपर और नीचे का एरिया होता है वो काफ़ी ठंडा होता है ऑन द अर्थ, धरती के ऊपर। In polar region animals such as polar bears, seals and walrus are plants such as arctic poppy and low laying bushes are found. ये सारे देखो क्या बोल रहा है, पोलर रीजन जो है वहाँ पे जानवर, कौन कौन से मिलते हैं? एक तो पोलर बियर, फिर सील, सील्स होती हैं जो समुद्र में रहती हैं और समुद्र के ऊपर बर्फ़ बर्फ़ होती है ना, उस बर्फ़ पे भी रह जाती है। फिर walrus and plants such as Arctic poppy, ठीक है, ये बता रहा है उस जगह का नाम बोल रहा है, जैसे Arctic poppy and low lying bushes are found. यहाँ पे कम छोटी छोटी झाड़ियाँ कभी कभार मिल जाती है। इन हाई माउंटेन रीजन बोल रहे जो अच्छे ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, animal such as mountain goats, snow leopard, lakes, yak, plant such as spruce and pines are found. ये सारी चीज़ें वहाँ पे पाई जाती हैं जहाँ पे पहाड़ ऊंचे ऊंचे होते हैं, माउंटेन एंड पोलर रीजन के हिसाब से अगर हम कंपेयर करें। We have so far learn about the some of the terrestrial habitats. हमने अभी तक जो पढ़ा है उसमें ज़्यादातर टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स पढ़ा है। Let us know about some aquatic habitat. तो हमने अभी ज़मीन पे रहने वाले जानवरों के बारे में पढ़ा है, अब हम कोशिश करेंगे कुछ समुद्री जानवरों के बारे में भी स्टडी करने की। फ्रेश वाटर हैबिटेट, ठीक है, तो फ्रेश वाटर यानी जो मीठे पानी में रहते हैं या अच्छे पानी में रहते हैं, जो पीने लायक होता है। Fresh water bodies have very low salt concentration, उसके अंदर नमक की मात्रा बहुत कम होती है, जैसे नदियाँ, लेक, अ, मतलब झीलें, पौंड, तालाब वगैरह एंड स्ट्रीम्स, झरने are example of fresh water habitat. ये अच्छे पानी या पीने के पानी के हैबिटेट्स होते हैं। यहाँ पे मछलियाँ, मेंढक, ducks, lotus are water lily and commonly found animals and plant in their habitats. काफ़ी सारे जानवर भी यहाँ पे रहते हैं जिनको पानी वानी अच्छे से मिल जाए। मरीन हैबिटेट, मरीन हैबिटेट कौन से होते हैं? जो समुद्र में रहते हैं यानी खारे पानी में रहते हैं। Oceans and seas are example of marine habitat. समुद्र का पानी आप पी नहीं सकते, बहुत खारा होता है, ठीक है। तो animal such as fish, whale, shark, jellyfish, crab, starfish, sea turtle, octopus and plants such as seaweeds are found here. ये सारी चीज़ें इसके अंदर पाई जाती हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें समुद्र के अंदर पाई जाती है। समुद्र हमने सारा अभी तक नहीं देखा है, ना ही हमारे वैज्ञानिकों ने देखा है। तो जो जो चीज़ें उनको दिखी हैं उनके कुछ नाम लिख दिए, ठीक है। फिर कोरल रीफ, कोरल रीफ क्या होता है? Coral reef are rock like, ये एक पत्थर की तरह होता है बट लिविंग स्ट्रक्चर पर जिंदा चीज होती है। They are formed from the outer skeleton of millions of tiny inter invertebrate seas organism living in large colonies. अब देखो स्केलेटन्स ये शरीर के ढांचे होते हैं छोटी छोटी चीज़ों के, और वो क्या होता है, वो समुंदर के एक तह बना लेते हैं अंदर। जैसे आपने मोती देखा वो सीपी में से निकलता है, इस तरह की सीपी वगैरह की और जो भी चीज़ें होती हैं वो गिर गिर के गिर गिर के एक जगह इकट्ठी हो हो के एक क्या बना लेती है, कोरल रीफ बना लेती है। Coral reef are the home of a great varieties of marine organism, और फिर उसके अंदर छुपने के लिए काफ़ी सारे जीव जंतुओं के लिए जगह बन जाती है। Due to the presence of great variety of organism these coral reef are also called rain forest of the sea, और इन्हें समुद्र का बरसाती रेन फॉरेस्ट भी कहा जाता है। Coral reef are mostly found in the Andaman and Nicobar island and the Great Barrier Reef of Australia. अब सबसे बढ़िया जो बताइए कोरल रीफ वो कहाँ कहाँ पे है, एक तो है अंडमान और निकोबार में, ठीक है। और एक बोल रहा है Great Barrier Reef of Australia, और बैरियर रीफ ऑफ ऑस्ट्रेलिया की, अ, ग्रेट बैरियर रीफ के अंदर। तो ये दो जगह ऐसी बताई हैं जहाँ पे कोरल रीफ काफ़ी अच्छी पाई जाती है। ये एक थोड़ा सा एक एग्जांपल दिखा रखा है, अगर आपको ज़्यादा डीप में देखना है तो आप नेट पे जाके कोरल रीफ की इमेजेस देख सकते हैं। फिर कोस्टल हैबिटेट, कोस्टल भी बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह है। कोस्टल होता क्या है, देखो जहाँ पे समुंदर, मान लो ये सी है और ये क्या है, टेरेस्ट्रियल एरिया यानी ज़मीन है, मिट्टी है, और जहाँ पे ये टच करता है ना तो इस एरिया में जो चीज़ें रहती हैं उनको क्या बोलते हैं, coastal habitat. Coastal area are place where the land meet the sea. Coastal area कौन सा होता है, जहाँ पे ज़मीन क्या होती है, समुद्र से मिलती है। Region where river meet the sea are called estuaries. और ऐसी जगह जहाँ पे समुद्र से मिट्टी मिलती है उसको हम बोलते हैं estuaries. Plant such as mangroves and seaweeds and animals such as salt water crocodile, water snake, kingfisher and many wading birds are commonly found in estuaries. बहुत सारे पशु पक्षी यहाँ पे estuaries में पाए जाते हैं। estuaries देखो बनती कैसे, ये नदियाँ हैं, नदियों में से पानी आता है और वो धीरे धीरे अपने साथ मिट्टी भी बहा के लाती हैं और वो समुद्र के आसपास देखो ऐसे बना लेती हैं, ये फैल जाती हैं, ठीक है। तो इसको हम estuaries बोलते हैं। क्या बोलते हैं, estuaries. और ये मैनग्रोव्स के पेड़ हैं, ठीक है, दिखा रखा है, काफ़ी सारे पेड़ आपस में जुड़े हुए रहते हैं, तो इस तरह के पेड़ यहाँ पे हो जाते हैं। तो आपने जो पढ़ा उसके क्वेश्चन आंसर्स हैं, मैच द फॉलोइंग ट्राई करके देखिए, हो सकता है आपको अच्छे से समझ में आ जाए। फिर इसके बाद आता है हमारा एडेप्टेशन। क्या आ गया, एडेप्टेशन। एडेप्टेशन क्या होता है, एडेप्टेशन होता है स्वीकार कर लेना किसी भी इन्वायरमेंट को, ठीक है, और उसके हिसाब से अपने आप को ढाल लेना। Different place on earth have different habitats. अलग अलग जगह पर ज़मीन पर अलग अलग तरह के जीव जंतु रहते हैं या अलग अलग प्रजातियों के जीव रहते हैं। जैसे अभी हमने ऊँट और किसके बारे में पढ़ा था, पोलर बियर के बारे में। तो पोलर बियर नॉर्थ रीजन में रहता है, जहाँ पे क्या होते हैं, पोल्स होते हैं धरती के, ठीक है, नॉर्थ और साउथ रीजन में, ये बहुत ठंडे होते हैं उनके रहने के लिए। और ऊँट रहता है बीच में अर्थ के, जहाँ पे गर्मी होती है, तो ऊँट और नो इनको एक साथ नहीं रख सकते, तो इसलिए अलग-अलग तरह के हैबिटेंट्स होते हैं। The climate factor of a place as well as a type of organism that will be able to survive in it are determine largely by the following factor. अब ये बोल रहा है जितने भी जानवर जो हैं या अलग-अलग ऑर्गेनिज्म हैं वो अलग-अलग जगह पे क्यों रह पाते हैं या वो वहाँ पे रहने के लिए उनके क्या-क्या कारण होते हैं, उन फैक्टर्स को हम समझें तो उनको अलग-अलग तरीके से डिवाइड किया जाता है। तो जो पहला फैक्टर बता रखा है वो है अमाउंट ऑफ रेनफॉल, यानी बारिश कितनी होती है उसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। किसी भी एरिया में ज़्यादा बारिश होगी तो वहाँ पे पानी के अच्छे सोर्स होंगे और बहुत सारे जानवर वहाँ पे रह सकेंगे, और इन्वायरमेंट के हिसाब से भी वो मॉडरेट मिलेगा, ठीक है। फिर बोल रहा था height of a place from the sea level, समुद्र जो होता है उससे उस जगह की हाइट कितनी है, पहाड़ी एरिया है उसकी बहुत ज़्यादा हाइट होती है, लैंड होते हैं उनकी कम होती है, ठीक है। तो इस तरह से अलग-अलग जगह की हाइटें जो हैं वो समुद्र तल से ऊंची है कि नीची है, उसके हिसाब से भी काफ़ी फर्क पड़ता है। The distance of a place from the equator, और इक्वेटर से वो जगह कितनी दूर है। याद रखना इक्वेटर क्या था, जो अर्थ के बिल्कुल बीचों बीच एक लाइन खींच दी जाती है उसको क्या बोलते हैं, इक्वेटर। इक्वेटर का क्या काम होता है, इक्वेटर अर्थ को दो हिस्सों में बांटता है, एक नॉर्थ रीजन में और एक साउथ रीजन में। इसको नॉर्थ हेमिस्फीयर बोलते हैं, इसको साउथ हेमिस्फीयर बोलते हैं, अगर इक्वेटर से धरती को काट के दो हिस्सों में बांट दिया जाए तो। Because each habitat of different, दोनों हैबिटेट अलग होते हैं, animals and plant found in a particular habitats have adapted their structure and behavioural, ठीक है। और अलग-अलग एरिया में रहने वाले वहाँ के स्ट्रक्चर के हिसाब से अपनी आदतें और अपने आप को ढाल लेते हैं, फिर या फिर माइग्रेट करते हैं और हाइबरनेशन करते हैं वहाँ पे एक दूसरी जगह पे जा कर के जीने के लिए। To survive in those region, यहाँ पे जीने के लिए फॉर एग्जांपल जैसे बता रहा है polar bear is adapted to live in a polar region. Polar bear के बाल बड़े-बड़े होते हैं, ठीक है, और बहुत ज़्यादा चर्बी वो जमा कर लेता है शरीर के अंदर, तो वो ठंडे एरिया में रह सकता है क्योंकि उसके अंदर बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है। Wherever a camel is adapted to live in a desert, लेकिन जो ऊँट है वो रेगिस्तान में ही रह सकता है, वो उस एरिया में नहीं रह सकता। क्यों? क्योंकि ऊँट को ठंडे रीजन में रहने के लिए वो नहीं बना है। उसके पैर बड़े बड़े होते हैं तो वो ठंड से पैर में बहुत ज़्यादा ठंड लगेगी, लेकिन गर्मी की वजह से अर्थ में उसके पैर नीचे से चौड़े चौड़े होते हैं जो आराम से रेगिस्तान में चल सकता है, ठीक है, सरफेस की वजह से। और ऊपर जो गर्मी लगने वाला हिस्सा है वो भी काफ़ी ऊंचा हो जाता है, तो उसको गर्मी कम लगती है, तो पानी भी वो शरीर से कम रिसने देता है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं अगर आप डीपली समझोगे तो। चेंज इन द स्ट्रक्चर और behavioural of a species that allow to survive in a particular habitat are called adaptation. अब ऊंट रेगिस्तान में रहने के लिए बन गया और भालू ठंडे इलाके में रहने के लिए बन गया, इसी को हम एडेप्टेशन बोलते हैं। उनके बाल बड़े हो गए, वो ज़्यादा चर्बी जमा कर लेता है, ऊँट ज़्यादा पानी जमा कर लेता है, तो ऐसे अलग अलग इनकी आदतें हो जाती हैं, तो उसी को हम एडेप्टेशन बोलते हैं। Adaptation occur on the special level and in usually a slow process. अब ये धीरे धीरे भी हो सकता है और मतलब उन प्रजातियों के अंदर भी ये गुण हो सकता है। कहने का मतलब है कि वो अगर किसी गर्म रीजन में रहते हैं तो वो धीरे धीरे अपने आप को इस तरह से बना लेंगे कि वो गर्म रीजन में रहने में उनको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। Adaptation in a tropical rain forest. अब ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होती है, वहाँ का एडेप्टेशन कैसा होता है? The following are the adaptation in a tropical rain forest. पहला क्या बोल रहा है, प्लांट्स के बारे में बता रहा है। Many tree of rain forest have special specialised leaf with pin point tips that allow raindrop to rain off quickly. The protest the leaves from rotting. अब देखो ये बोल रहा है कि जो जहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है ना, उस एरिया के पेड़ों के पत्ते हैं ना, वो आगे से आपको कोन जैसे मिलेंगे और चिकने होंगे, ठीक है। तो होगा क्या, जैसे ही बारिश होगी तो वो अपने ऊपर पानी नहीं रखेगा, तुरंत नीचे डाल देगा, जिससे क्या होगा, वो पेड़ के पत्ते, मतलब वो पत्ते अपने आप को इस तरह से बना लेते हैं कि पानी उनके ऊपर रुकता ही नहीं। फिर rain forest trees from a thick cover, इनकी जो खाल होती है वो काफ़ी मोटी हो जाती है, छाल जिसको बोलते हैं, which a very little light in able to reach the ground, और ग्राउंड के लेवल से वो हल्के भी होते हैं। Therefore plant grow close to ground have broad leaves to absorb all the availability sunlight. तो सूरज की रोशनी लेने के लिए वो लंबे बढ़ते जाते हैं और बहुत सारे पेड़ हो जाते हैं तो ऊपर जाके उनको रोशनी मिलती है। ये देखो दिखा रखा है थोड़ा सा, नीचे देखो, नीचे सर्वाइव नहीं कर पाएगा कोई पेड़। Woody vines climb up tall trees to reach sunlight, ठीक है। और ये सूरज की रोशनी जाने के लिए ऊपर की तरफ भागते हैं, ऊपर पेड़ मिलते हैं, या फिर ये क्या बनती हैं, ये बेल सी बनने लग जाती हैं, ठीक है। सन सन की जो सूरज की रोशनी है उसको एब्जॉर्ब करने के लिए। Woody vines climb up tall trees to reach the sunlight, ठीक है। और जो मोटी मोटी जो ये बता रखी है ना, ये जैसे बेल सी हैं जो, ये क्या करती हैं, ये चढ़ जाती हैं पेड़ों के ऊपर सूरज की रोशनी प्राप्त करने के लिए। Plant such as orchids grow on the branches of other trees to access sunlight. और ये ऐसे भी करते हैं, ऑर्किड जो है वो ग्रो करता है ब्रांच को दूसरे पेड़ों के ऊपर, क्या करने के लिए, सूरज की रोशनी को प्राप्त करने के लिए, क्योंकि सूरज की रोशनी से ही पेड़ जिंदा रहता है, वहां से वो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है जिससे वो अपना खाना बना पाता है। प्लांट सच एज ब्रोमीलेड, फिर ये और कोई पेड़ है, grow on the branches of other trees, जो अपनी ब्रांचेस को दूसरे पेड़ों पे ग्रो करता है। They have leave shaped in a cup like manner to hold rain water like a mini pool. Many insects and small animal live in these pools and provide nutrients to the plant through their droppings, ठीक है। तो इस तरीके से उनको अपना खाना मिलता है। काफ़ी छोटे छोटे कीटाणु वगैरह रहते हैं जो पूल करते हैं, पूल करने की वजह से उनको अपना खाना मिलता है। तो ये तो था पेड़ पौधों के बारे में। फिर animals के बारे में, <clears throat> some animal such as leaf insect, ठीक है, पत्ते खाने वाले, स्टिक इंसेक्ट चिपचिपे, एंड स्लोथ्स छोटे छोटे भरदंग, have bodies that easily blend in their surroundings. इनकी बॉडी ऐसी होती है कि ये अपने आसपास के एरिया में मिल जाते हैं। Making it hard for the predator, ये जो प्रेडिएटर है उनके लिए थोड़ा मुश्किल बनाता है टू नोटिस देम, कि भाई पता करना कौन सा कैसा है। This behaviour is called a camouflage. इस बिहेवियर को क्या बोलते हैं, camouflage. Some animal such as parrot have strong beak, इसकी चोंच बहुत मजबूत होती है। That can open hard fruit, ये चाहे कितना ही हार्ड फ्रूट हो जैसे अखरोट वगैरह को भी तोड़ देता है। Which other animals can't, जिसमें बाकी और जानवर ऐसा नहीं कर सकते। These ensure access to food even when the competition for food is high. ठीक है, अब कंपटीशन कितना ही हो तो ये आराम से इसको खाना मिल जाएगा, तोड़ वोड़ के खा सकता है। Some insects and frogs are usually bright colour. कुछ पक्षियों का बहुत ही, आ, कुछ कीड़ों का या कुछ मेंढकों का कलर बहुत ही ब्राइट होता है। Which signal to carnivores that they are poisonous. वो मतलब कार्निवोरस जो होते हैं उनको पहले ही संकेत दे देता है, मतलब मीट खाने वाले जो पक्षी होते हैं उनको पहले ही संकेत दे देता है कि भाई हमें मत खाना, हम बहुत जहरीले हैं। ठीक है, तो वो उनसे थोड़ा दूर ही रहते हैं, उनको पहले ही पता चल जाता है। जैसे ये दिखा भी रखा है कुछ, ये पत्ते खाने वाला है, लीफ इंसेक्ट्स बोलते हैं, जो पत्तों में ही छुप जाते हैं और पत्तों को ही खा के उन्हीं के ऊपर जिंदा रहते हैं। ये ब्रोमिलेड, ठीक है, पेड़ है। फिर ये स्टिक इंसेक्ट्स है, ये स्टिक इंसेक्ट्स मतलब इसके मुंह से निकलता है और वो उसको चिपका के और वापस खा जाता है। ठीक है, adaptation in temperate forest, तो temperate forest के एडेप्टेशन के बारे में बता रहा है। The following are the adaptation in temperate forest. Temperate यानी जो ज़मीनों के आसपास या ट्रॉपिकल रीजन में रहने वाले पेड़ पौधे उनके वो बता रहा है कि एडेप्टेशन क्या होते हैं। Plants most tree found have thin broad leaves, इसकी चौड़ी चौड़ी पत्तियां होती हैं, to maximise the absorption of sunlight, ताकि सनलाइट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा मिल जाए। Most trees here are deciduous in nature, ये ज़्यादातर पेड़ यहाँ पे कौन से होते हैं, जो पतझड़ वाले होते हैं, साल में एक बार अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। They shed their leaves avoid to freezing temperature of winter month, तो ये गिरा देते हैं अपनी पत्तियां क्या करने के लिए, अवॉइड फ्रीजिंग टेम्परेचर, जो ठंडा मौसम है उसको सहन करने की बजाय भाई अपने आप को बचाने के लिए पत्तियां गिरा देते हैं ताकि वो ठंड को एब्जॉर्ब ना करें। फिर animals, many animals found in this region go into long winter sleep called hibernation, और इसमें बहुत सारे ऐसे जानवर होते हैं जो लंबे समय तक के लिए सोने के लिए चले जाते हैं। They are either hibernate और migrate to one place to escape harsh winter month. जो बिल्कुल ठंडे ठंडा मौसम आता है ना तीन से चार महीने का, तो उस मौसम में जाके ये छुप जाते हैं या फिर अपने आप को ऐसी जगह पे रख लेते हैं जहाँ बहुत क्या हो, ठंड ना हो। एनिमल सच एज स्क्वायरल, जैसे गिलहरी होती है, चिप चिपमुंक्स होते हैं, gather food during summer and store them for the winter. ठीक है, और ये सारी गर्मियों में बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे कीड़े होते हैं जो सारी गर्मियों में क्या करते हैं, खाना इकट्ठा करते हैं और सर्दियों में छुप जाते हैं। सर्दियों में वो निकलते ही नहीं, सर्दियों में उस खाने के ऊपर वो डिपेंड रहते हैं। When food is hard to find, जब खाना मुश्किल होता है इन्हें ढूंढने में, सर्दियों में खाना वो ढूंढ नहीं पाते। <clears throat> चींटियाँ आपने देखी होंगी कुछ कुछ सामान उठा के इधर उधर ले जाती हैं, तो वो ऐसा ही करती हैं, वो सारी गर्मियों में क्या करती हैं, खाना इकट्ठा करती हैं और सर्दियों में छुप छाप के उनको खाती रहती हैं। Adaptation in boreal forest, फिर boreal forest में कैसे रहते हैं। The following are the adaptation in boreal forest, ये कुछ बता रखे हैं, जैसे plants का बता दिया। Tree in a boreal forest have a conical shape, तो यहाँ पे जो पेड़ होते हैं ना उनकी शेप कैसी होती है, कोनिकल, यानी शंकु जैसी होती है, ऐसी बड़ी बड़ी।
ठीक है, आइसक्रीम जैसी, कुल्फी जैसी। Which allow the snow to slide off the branch easily. इसकी वजह से क्या होता है, ब्रांचेज है जो इजीली स्लाइड कर जाती है एक दूसरे के ऊपर से, फंसती नहीं है। Trees have narrow needle like leaves, और इसकी पत्तियाँ जो होती हैं वो नीडल की तरह होती हैं, वो अटकती नहीं है एक दूसरे में। To protect the leaves from getting damage in the snow. और क्या होता क्या है, बारिश में उनके ऊपर बर्फ़ भी नहीं जम पाती, वो झड़ जाती है तुरंत। फिर animals, animals यानी पशु पक्षी या जानवर। Bird such as Arctic terns migrate to warmer place during winter. अब जो आर्कटिक यानी जो नॉर्थ पोलो में रहते हैं, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, वो माइग्रेट करते हैं कब, गर्म प्लेस पे, जब ठंड बहुत ज़्यादा होती है। Some animal such as bear and skunks hibernate, और बियर और शंक्स क्या करते हैं, हाइबरनेट करते हैं। Go into a state of inactive, ये क्या हो जाते हैं, इनएक्टिव हो जाते हैं ड्यूरिंग विंटर मंथ, सर्दियों के मौसम में। In this manner they can save energy when the food is scarce. ये क्या करते हैं, एनर्जी को सेव करते हैं। क्यों? क्योंकि जब खाना कम हो जाता है, सर्दियों में खाना कम हो जाता है और ये इतने अंदर घुस घास के कहीं पर सो जाते हैं आराम से लंबे टाइम तक के लिए, ताकि एनर्जी बची रहे। Some animal such as Siberian tiger have a thick layer of fur to protect themselves while walking in the snow. इसके, इसके जो, अ, मतलब खाल है वो इतनी मोटी होती है और उसके ऊपर इतने बाल होते हैं, तो वो अपने आप को सर्दियों में भी बचा लेता है बर्फ़ के ऊपर चलते हुए भी। Adaptation in grasslands, grasslands अगर आप देखो तो following are the adaptation in grassland. तो घास के जो मैदान होते हैं उनमें क्या होता है, plants have flexible stems, इनमें ऐसे पेड़ होते हैं जिनकी स्टीम जो है वो फ्लेक्सिबल होती है, which easily bend without breaking in strong winds. अब कितनी भी तेज हवा चले वो बैंड हो जाती है, टूटती नहीं है। Most grass here have a narrow leaves to reduce the loss of water through transpiration. अब होता क्या है, देखो ट्रांसपीरेशन की वजह से पानी को लूज कर देते हैं। Most grass have narrow leaves, मतलब क्या होती है, तंग पत्तियां होती हैं, to reduce the loss of water, जो क्या करती है, पानी को कम रिड्यूस होने देती हैं और ट्रांसपीरेशन भी चलता रहता है। Grassland have large number of grazing animal, और ये जो मैदान होते हैं यहाँ पे चरने वाले बहुत सारे जानवर होते हैं। Grasses are adapted such that they can continuous growing from the base of them even after animals eat away their top portion. ठीक है, अब होता क्या है, देखो घास है जो ऊपर ऊपर का हिस्सा खा लेते हैं और नीचे का पड़ा रहता है, तो उससे भी काफ़ी इफेक्ट पड़ता है। Long roots of areca tree allow it to access water that is present very deep in the ground. और जो लंबी जड़ें होती हैं वो उसके मतलब अंदर का बहुत गहरे तक का पानी भी उसको एब्जॉर्ब करने में सहायक होती हैं। फिर animals के बारे में बता रखा है।
Most grassland animals such as gazelles, zebras can run very fast. This help them from being hunted by the predators. अब ये देखो जो गैजल जेब्रा वगैरह ये बहुत तेज़ भागते हैं ताकि प्रेडिएटर से बचे रहें, यानी मांस खाने वाले जानवरों से बचे रहें। Animal such as deer have eyes on this sides of their face to watch out the predator around them while grazing. और जो डीर हैं वो घास खाती रहती हैं और चारों तरफ देखती रहती हैं बीच बीच में कि कोई प्रेडिएटर उनकी तरफ ध्यान से देख तो नहीं रहा है, मतलब उनके ऊपर हमला तो करने वाला नहीं है। On the other hand animal such as leopard, lions have eyes in the front of their eyes to keep track of prey animal while chasing it. और जो मतलब मांसाहारी जानवर हैं उनका भी उधर ही ध्यान रहता है। मतलब ये सारी चीज़ें कम्युनिटी में एक सर्कल बन जाता है, ठीक है। छोटी से बड़ी का, पहले छोटी चीज़ है कोई, फिर उससे उससे बड़ी वाली खाने वाली है, फिर उसको उससे बड़ी वाली है, फिर उसको उससे बड़ी वाली है, फिर वापस से वो छोटी बनने लग जाती है। तो ऐसे एक सिस्टम चलता रहता है। Animal such as leopard and lions blend with the surroundings to tall brown grass which allow them to hide and attack their prey. अब देखो प्रेडिएटर्स को भी वो घास जो है वो छुपने के लिए काफ़ी जगह दे देता है और वो फिर छुप छाप के हमला बोल देते हैं। फिर एडेप्टेशन इन डेजर्ट, यानी रेगिस्तान में जो है वो एडेप्टेशन, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ तक हम अपना पहला पार्ट कंप्लीट करते हैं। एडेप्टेशन इन डेजर्ट हम करेंगे सेकंड वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel Diksha academy. Thank you friends.